तो जी कल वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था चैनल कैसे बनाते हैं और उसके बाद में बताया था, दूसरा वीडियो गया था कि चैनल बनाने के बाद में वीडियो अपलोड करने से पहले कौन सी गलती नहीं करनी चाहिए। तो ये वीडियो अपने जा चुके हैं, अगर आप लोगों ने नहीं देखे हो तो ज़रूर देखना। आज हम सीखेंगे एडिटिंग, वीडियो की एडिटिंग कैसे करनी है, क्योंकि होता है ना कि कई लोगों के, मेरे भी दिमाग में ये बात चलती थी कि भाई ये पूरे दिन कैमरा ऑन रखते हैं क्या, जो इतनी सारी क्लिप्स जो हैं कैसे होती होगी ये सारी चीज़ें। तो उसके लिए मैं आप लोगों को बताऊंगी सारी चीज़ें डिटेल में, जिन लोगों को बिल्कुल भी इस बारे में नॉलेज नहीं है उनको तो, और बाकी भी भाई एडिटिंग मैं कैसे करती हूँ वो चीज़ आप देख सकते हो। इसमें ज़्यादा कुछ झंझट नहीं है, आप आराम से अगर आपने ये वीडियो सुकून के साथ देख लिया तो आप एडिटिंग कर पाओगे, ज़्यादा कुछ भी पंगा नहीं है, ठीक है। तो चलो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर, वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा, एडिटिंग आपको बहुत आराम से आ जाएगी ये वीडियो वॉच कर लोगे जब। और कहाँ कहीं पे अगर थोड़ा सा डाउट हो ना तो थोड़ा सा बैक लेके वीडियो दोबारा से उस चीज़ को देख लेना, बहुत आसानी से समझ में आ जाएगी। क्योंकि जब हम कहीं कोई नई चीज़ देखते हैं ना, जब थोड़ा बहुत हो सकता है भाई मन में कि हाँ कैसे होगा, लेकिन एक बार रिपीट करके दोबारा देख लोगे ना, सारी चीज़ें फिक्स एकदम दिमाग में घुस जाएंगी, ज़्यादा कोई झंझट नहीं है, ठीक है। तो चलो मोबाइल की स्क्रीन पे चलते हैं। तो जी यहाँ पर आ चुके हैं हम मोबाइल की स्क्रीन पर। तो ये देखिए मैं मैंने मोबाइल को ना रोटेट कर रखा है। तो जिनके पास kinemaster नहीं है उनके लिए सबसे पहले बताऊं मैं आप लोगों को प्ले स्टोर में जाना है और प्ले स्टोर में जा कर के kinemaster को डाउनलोड करना है। अदर किसी ऐप से आप करना चाहते हैं तो वो भी मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगी। मैं kinemaster ही प्रेफर करती हूँ क्योंकि ये सबसे सिंपल है। शुरू से मैंने kinemaster से एडिट किया है, अभी भी आप देखते होंगे मैं kinemaster से करती हूँ। तो प्ले स्टोर में जा कर के आपको kinemaster जो है ना उसको डाउनलोड कर लेना है। अब मैं आप लोगों को kinemaster में एडिटिंग कैसे करते हैं वही आज आप बताने वाली हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने डाउनलोड किया हुआ है तो डायरेक्ट ये ओपन होगा, तो मैंने ओपन कर लिया। अब मैं आप लोगों को बताऊं तो यहाँ पर मेरे यहाँ पे ये पहला ऑप्शन आया क्रिएट now, सोलह नौ मैंने इसमें सेलेक्ट किया है। शॉर्ट का होता है नौ सोलह और लॉन्ग वीडियो जो होती है उसका सोलह नौ होता है। तो सोलह नौ में मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया। अब हमें क्लिप्स लेनी है, तो क्लिप्स लेने के लिए देखिए सबसे पहले मैं आपको बताऊं दोबारा से, जो कि ध्यान से देखना कि सोलह नौ लिया है। उसके बाद में अब हमें मीडिया में जाना है। मीडिया का भी मैं आप लोगों को बताऊंगी, ऐड एक बार ख़त्म हो जाती है। तो अब ये देखिए ये मीडिया में हम आ चुके हैं। अब मिलेगा कैमरे का ऑप्शन, कैमरे पे क्लिक किया, जो भी ये ये देखो इस तरीके से कैमरे पे क्लिक करके जो भी क्लिप्स हमने ले रखी हैं, तो आज की क्लिप्स जो है ये आप लोगों को दिख रही होगी। मॉर्निंग से मैंने वीडियो मेरा शुरू किया था तो पहले वाली क्लिप मैंने ले ली, अब सेकंड वाली ले ली, अब थर्ड वाली ले ली। इस तरीके से आप सही सारी क्लिप्स आप ले सकते हैं इसी तरीके से। और वो होता है ना कि कई बार क्लिप्स में कन्फ्यूजन होता है, तो वो तरीका भी मैं आपको बताऊंगी, वो बताऊंगी नेक्स्ट वीडियोस में, क्योंकि एक में ही सब कर देते हैं ना तो फिर आपका दिमाग घूम जाएगा। जो नए हैं उनका बता रही हूँ।
तो ये मैंने सारी क्लिप्स जो हैं ये वन बाय वन लेनी शुरू कर दी है, जितनी क्लिप्स मुझे आज जोड़नी है, आज के व्लॉग में मुझे जितना इंक्लूड करना है। तो देखिए मैं मैक्सिमम वीडियो की लेंथ रखती हूँ दस, ग्यारह, बारह मिनट, उससे ज़्यादा मैं वीडियो की लेंथ नहीं रखती हूँ। और मैं शूट भी उतना ही करती हूँ जितना मुझे चाहिए होता है। कई बार क्या होता है एक्स्ट्रा शूट हो जाता है तो उसमें से आपको कटिंग ज़्यादा करनी पड़ती है। और मुझे पता है कि मेरे वीडियोज़ में मैंने कहाँ क्या बोला है, क्या लिया है, तो मैं किस तरीके से एडिटिंग कर रही हूँ वो देखिए आप। तो ये सारी क्लिप्स लेने के बाद में हम पीछे वापस जाएंगे। हम इस तरीके से इन क्लिप्स को ये अपना राइट हैंड है ना, इसकी साइड घुमाते रहेंगे और लेफ़्ट हैंड में वापस चले जाएंगे। अब देखिए यहाँ से क्लिप हमने प्ले करनी शुरू की। तो क्लिप्स में अब ये चेक करना है कि किसकी वॉइस हमें म्यूट करनी है और किसके वॉइस हमें ओरिजिनल साउंड रखना है, किसकी हमें ऐसा करना है कि भाई आधी म्यूट रखनी है। तो वो सारी चीज़ें हम वन बाय वन सारी क्लिप्स में चेक करेंगे। तो शुरू वाली दोनों क्लिप में मुझे ओरिजिनल साउंड रखना था तो मैंने कोई छेड़छाड़ नहीं की, उनको बस आगे प्ले करके मैं आ चुकी हूँ, अगली जो क्लिप्स हैं उन पे आ चुकी हूँ। ये शॉर्ट की मिनी व्लॉग की क्लिप निकाली थी, ये जो कि बीच में ऐड हो गई तो मैंने इसको डिलीट कर दिया। अब ये वाली क्लिप जो है इसमें मुझे साउंड देना है तो मैंने इसका साउंड पहले ऑफ़ किया है और इसका साउंड ये मिक्सचर लिखा हुआ है ना, इस पर क्लिक करके हुआ है। अब उसके बाद में इसका साउंड ऑफ करके मैं सेकंड जो क्लिप है उसमें भी मुझे वॉइस देनी है तो उसका भी साउंड ऑफ करती हूँ। अब ये फिर से मिनी व्लॉग की क्लिप है, इसको मैंने डिलीट कर दिया। अब ये वाली ओरिजिनल साउंड के साथ है तो इसमें मुझे साउंड नहीं देना, इसका मैंने साउंड बढ़ा दिया है, जो ओरिजिनल साउंड है ना उसी को बढ़ा दिया। अब मैं आगे चलती हूँ। ये वाली क्लिप जो है इसमें मेरे को पता ही है मैंने क्या बोला है। अगर आप लोगों को मैं ज़्यादा फ़िल्टर नहीं करती हूँ, ज़्यादा चेक नहीं करती हूँ क्लिप्स में, जब मुझे पता है मैंने ये शूट किया है तो मैं उसको नहीं देखती, मैं डायरेक्ट आगे निकल जाती हूँ। अगर आपको देखना है कि कहाँ पे क्या किया हुआ है, वो सारी चीज़ें चेक करनी है तो आप सारी को सुन सकते हैं। तो मैंने अब इस क्लिप को आगे करके और मैं आ चुकी हूँ अगली क्लिप पर कि आगे मैंने अगली क्लिप क्या ली है। तो यहाँ पर ये देखिए, ये वाली भी मैंने ओरिजिनल साउंड के साथ रखी है, इसमें भी मैंने कोई छेड़छाड़ नहीं की है। अब चलते हैं इससे आगे, तो इसमें मेरे को साउंड रखना है तो यहाँ पर देखिए मैंने इसका साउंड म्यूट कर दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे ये वाला साउंड जो है ना, ये हम इसका, ये थोड़ी सी मैंने ट्रिम किया है लेफ़्ट, क्योंकि वहाँ मैंने कैमरा लगाया तो मुझे नहीं दिखाना था कि मैंने कैमरा लगाया। यहाँ भी मैंने कैमरा उठाया है तो मैंने को ये भी हटाना है, तो ट्रिम टू राइट कर देंगे इसको। तो राइट का कट करना है तो ट्रिम टू राइट, ये कैंची जो दी हुई है ये कट करने के लिए दी हुई है, तो इस कैंची से हम राइट का कट कर सकते हैं, लेफ़्ट का कर सकते हैं, और जहाँ पर हमें कट मारना है वहाँ पर स्प्लिट कर सकते हैं। तो ये वाली क्लिप्स भी मुझे ओरिजिनल रखनी थी, इसलिए मैं आगे आ चुकी हूँ, इनमें मुझे कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है।
ये देखो सारे में आगे निकल के आ चुके हैं हम, हमें इनमें कोई भी छेड़छाड़ नहीं करनी है। मैं मेरी क्लिप्स का बता रही हूँ जो मैंने लिए हैं व्लॉग में। अगर आपको साउंड ऑफ करना है आप साउंड ऑफ कर सकते हो, अगर आपको वो म्यूजिक डालना है तो वो फीचर भी मैं आपको बताऊंगी कि आप किस तरीके से म्यूजिक डाल सकते हो। तो म्यूजिक डालने का भी आएगा आगे, इसी वीडियो में मैं आप लोगों के साथ में सारी चीज़ें शेयर करूँगी। तो यहाँ पर मैं आपको बता रही हूँ कि अगर हमें कुछ चीज़ें ब्लर करनी होती हैं, जैसे कई बार क्या होता है कि हमारी जैसे कई चीज़ें ऐसी होती है जैसे ब्रा की स्ट्रिप जो है वो दिख गई, हमें ब्लर करनी है, तो यहाँ पर ये जो ऑप्शन मैंने बताया ना अभी, उस पर क्लिक करके और फिर हम ब्लर कर सकते हैं। ये देखो ऐसे ब्लर कर सकते हैं। तो ये कुछ ऐसे फीचर हैं जो कि हमें आने ही चाहिए, है ना। इस तरीके से उस ब्लर के साइज़ को हम छोटा कर सकते हैं, जिससे क्या होगा वो चीज़ जो है ना वो एकदम विजिबल नहीं होगी, वो ब्लर हो जाएगा। तो ये देखो अब मुझे ये रखना नहीं था ब्लर, तो मैंने इसको डिलीट कर दिया। डिलीट का आइकन जो वो लेफ़्ट साइड में आता है। अब मैं आप लोगों को दूसरी चीज़ बता रही हूँ कि और जैसे कि कई बार क्या होता है जो रिक्वायरमेंट होती है हमें, तो ये देखो मैंने आप लोगों को फिर से एक बार बताया कि अब वीडियो के अंदर एक और वीडियो एडिट करनी हो, जैसे एक क्लिप थी, इस क्लिप के अंदर मुझे दूसरी क्लिप अगर लेनी है तो मैंने जो प्ले किया आप देख सकते हो। पहले मैं साइड में ये जो मीडिया है ना, अब लेयर लिखा हुआ, लेयर लेयर को क्लिक किया है, इसके ऊपर सबसे पहला आइकन आया था मीडिया का, तो उस मीडिया से इंसर्ट करके मैंने क्लिप ली है। तो अगर आप चाहो तो ऐसे क्लिप ले सकते हो और इसका भी साउंड फिर मैंने ऑफ किया है। ये लेयर में सबसे ऊपर मीडिया आएगा, उससे क्लिप के अंदर क्लिप एडिट होगी, और जो डायरेक्ट मीडिया से लोगे वो आपकी मेन क्लिप में प्ले होगी, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इसको भी डिलीट कर दिया क्योंकि मुझे ये रखना नहीं था। अब चलते हैं आगे। तो आगे क्या होता है कि कई बार हमें कुछ लिखना होता है, तो लिखने के लिए वो जो लेयर था ना वही यूज होगा। लेयर में अल्फ़ाबेट का आता है, तो वहाँ से हम जो भी लिखना होता है वो हम लिख सकते हैं। और ये मैं ज़्यादातर यही रोबोटो जो ये बोल्ड है यही ज़्यादा यूज करती हूँ, तो मैंने ये वाला क्लिक करके और ये ले लिया। अब इसके हम ये इस तरीके से इसमें ये देखो ये जो है ना ऐसे कर सकते हैं, जैसे हमें इसका बॉर्डर बनाना है तो बॉर्डर इस तरीके से बना सकते हैं ना। तो यहाँ पे ये वाला भी फीचर मैंने आप लोगों को बता दिया कि आप फ़ॉन्ट कैसे ऐड कर सकते हो इसमें। ये मेन तो ये लेयर है ना, यही यूज होता है। मीडिया से हमने क्लिप ली है, फिर ज़्यादातर ये लेयर ही यूज होगा। लेयर से ही हम देखो एरो डालना है, मुझे कोई चीज़ शो करनी है तो उसके लिए एरो डालना है, तो लेयर में ही मैंने क्लिक करके सबसे नीचे हैंड राइटिंग का ऑप्शन आया था, वहाँ से मैंने एरो लिया है। कलर चेंज कर सकते हैं हम अपनी मर्जी से। ये देखो अब यहाँ से मैंने एरो सेलेक्ट कर लिया, साइज बढ़ाना है तो मैंने साइज बढ़ा लिया। अब ये देखो ये एरो आ चुका है ना। तो इस तरीके से हम बीच में कोई चीज़ हमें वो दिखाना है कि ऑडियंस को यहाँ पर देखिए ये एरो लगाना है, तो हम यहाँ इस तरीके से एरो लगा सकते हैं। मुझे लगाना नहीं था तो मैंने उसको डिलीट कर दिया है।
अब आगे बढ़ते हैं और अब मैं आप लोगों को जो मेन मेन इसकी चीज़ें हैं ना वो ज़्यादातर बता चुकी हूँ, जो कि व्लॉग में ज़्यादातर यूज होती हैं। और मेरे वीडियो जो होते हैं ना वो उनमें ज़्यादातर यही चीज़ें यूज होती हैं, मैं ज़्यादा यूज नहीं करती हूँ कुछ भी अड़ंग बड़ंग, और ज़्यादातर व्लॉगर को भी यही चीज़ यूज होती है। तो अब मैं आप लोगों को एक चीज़ और बताऊँ, ये देखो मैंने इसका साउंड ऑफ किया है, साउंड ऑफ करके, और अगर यहाँ पे वॉइस ओवर रखनी है तो वॉइस वॉइस ओवर हम रख सकते हैं ना। अब रिकॉर्डिंग का, ये देखो यहाँ पर साउंड ऑफ करके हम रिकॉर्ड कर सकते हैं, ये रिकॉर्डिंग का ऑप्शन था ना, यहाँ से हम वॉइस ओवर कर सकते हैं। जैसे कि मैं अभी इस क्लिप में वॉइस ओवर कर रही हूँ जो आपके पास आ रही है ना, ये एडिटिंग सिखा रही हूँ इसमें। तो यहाँ पे ऐसे पहले मेन क्लिप का साउंड ऑफ करना है, फिर उसमें हमें वॉइस देनी है, ठीक है। अब मैंने वॉइस दोबारा से बढ़ा दी क्योंकि मुझे इस क्लिप का साउंड ऑफ नहीं करना था। अगर आपको साउंड ऑफ करना है तो आप इस तरीके से करके और इसमें अपनी और वॉइस डाल सकते हो। म्यूजिक ऐड करना है तो साइड में म्यूजिक का ऑप्शन था, वहाँ से मीडिया का ऑप्शन था ना, मैं आपको, आपने देखा होगा अभी थोड़ी देर पहले मैंने दिखाया था, वहाँ से क्लिक करके म्यूजिक ले सकते हैं। म्यूजिक का इस तरीके से आप वॉल्यूम कम कर सकते हैं। जो ये नीचे लेयर आई ना ग्रीन कलर की, इसके ऑडियो का ऑप्शन था, हाँ वो ऑडियो से हमने म्यूजिक लिया है। और ये जो नीचे लाइन आई है ना, इसके ऊपर जब हम क्लिक करेंगे ना तो ये मिक्सर का जो ऑप्शन आ रहा है साइड में, इसके ऊपर क्लिक करके हम इस म्यूजिक का वॉल्यूम जो है बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं, क्योंकि ये ज़्यादा इरिटेटिंग हो जाता है ना, कई बार साउंड ज़्यादा हो जाता है, तो कम करना चाहें तो आप इस तरीके से कम भी कर सकते हैं। तो यहाँ तक मैंने आप लोगों को वो सारी चीज़ें बता दी हैं जो कि व्लॉग में चाहिए। अब हम एक्सपोर्ट करना कि व्लॉग को सेव कैसे करना है, तो ये देखो कोने में अब ये हो गया, अब ये कोने में kinemaster के लोगों के नीचे था, यहाँ पे क्लिक किया, सेव एज वीडियो करेंगे और हमारी क्लिप जो है स्किप, ऐसे स्किप का ऑप्शन था उस पर स्किप करेंगे और हमारी क्लिप जो है, हमारा वीडियो जो है वो एडिट हो चुका है। इस तरीके से आप अपने वीडियो एडिट कर सकते हो, बहुत ही सिंपल है।